आयुर्वेद जानकारी में आज हम आपके लिए एक और औषधि पौधा लेके आए हैं और ये औषधि है बथुआ। ये गेहूं और चने के खेतों में खूब पाया जाता है और मैं आपको इसके कुछ गुणों के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये बथुआ बहुत ही अच्छा काम करता है पथरी रोग में। जिनको पथरी की शिकायत हमेशा बनी रहती है, चाहे वह मूत्राशय की पथरी हो, गुर्दे की पथरी हो, पथरी कहीं की भी हो, अगर पथरी हो चुकी है तो आप बथुआ का साग खाना प्रारंभ कर दीजिए। तो बथुए के साग खाने से पथरी है वो गायब हो जाती है। अगर आप इस बथुआ के साग का सेवन ना भी करें तो इसके जो ये पंचांग देख रहे हैं ताज़ा लेकर के और इसको कूट पीस करके रस निकालिए और आप अगर सुबह शाम इस बथुए के रस का सेवन करते हैं तो 10 एम एम की भी पथरी गल के निकल जाती है। इसके साथ ही साथ ये जो बथुआ है ये मूत्रल संबंधी सभी बीमारियों को दूर कर देता है, जैसे पेशाब की जलन, गर्मी, सभी प्रकार की गर्मियों को ये शांत करने में बहुत ही रामबाण औषधि है बथुआ। ये बुद्धिवर्धक भी है। जिन हमारे बच्चों को बुद्धि की कमी है, जिनकी बुद्धि कमज़ोर है, वे इस बथुए के साग का सेवन शुरू कर दीजिए तो बुद्धि बढ़ती है। इसके साथ ही साथ अगर ब्राह्मी शंख पुष्पी के चूर्ण में बथुआ का चूर्ण मिला करके एक एक चम्मच सुबह शाम दूध के साथ सेवन करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा बुद्धिवर्धक टॉनिक हो जाता है। ये बथुए के बीज निकलते हैं इसमें, तो बथुए के बीजों का अगर चूर्ण बनाकर मिश्री मिलाकर सेवन करते हैं तो फिर ये आपको पुरुष शक्ति प्राप्त करता है और इसके साथ ही साथ ये अनेक बीमारियों को भी दूर करने वाला है। इसके बीज अभी मैं मिश्र के दिखाऊंगा, इसमें निकलेंगे। और बात संबंधी सभी प्रकार की बीमारियों के लिए तो यह बथुआ रामबाण है। अगर आपके बात किसी भी प्रकार का बात क्यों ना हो, चाहे वह जोड़ों का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो, साइटिका हो, सभी प्रकार के बातों में चाहे वो दर्द व सूजन हो, तो आप बथुए के साग का सेवन शुरू कर दीजिए। और इसके साथ ही साथ आप इसके पंचांग को कूट पीस करके थोड़ा गर्म करके उस स्थान पर पुंटल बांधते हैं जहाँ पर दर्द और सूजन बनी रहती है, तो फिर ये इसके प्रयोग से गायब हो जाती है। आप दर्द सूजन में, बात में, गठिया बात में आप इसका सोरस का भी सेवन कर सकते हैं। लीवर की खराबी के लिए, लीवर का इन्फेक्शन, लीवर बढ़ा हुआ है, लीवर में सूजन है या लीवर के किसी प्रकार की बीमारी है, उसमें आप इसे बथुआ का जो है वो साग सेवन करें तो लीवर में बहुत ही अच्छा फ़ायदेमंद साबित होता है। या फिर आप लीवर की बीमारी को दूर करने के लिए इस बथुए का सोरस का भी सेवन कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। पीलिया में, एनीमिया में आप इसे बथुए के साग अथवा बथुआ सोरस में गिलोय सोरस को मिला करके सुबह शाम पीना शुरू कर दीजिए तो फिर ये आपकी एनीमिया बीमारी को, खून की कमी को और पीलिया रोग को दूर कर देगा। ये जड़ समेत ले लीजिए और जड़ समेत लेकर के आप इसको कूट पीस लीजिए सुखा करके और फिर इसका चूरन बनाइए। चूरन बना करके आप सुबह शाम इसका सेवन करें तो फिर शरीर के किसी भी हिस्से में अगर गांठ है तो ये शरीर की सभी प्रकार की गांठों को घोलने में ये रामबाण औषधि साबित हुई है। तो लीवर की गांठ हो चाहे शरीर के किसी प्रकार की गांठ हो, इसका चूरन का या स्वरस का प्रयोग।